Hello everyone, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब हेल्दी एंड हैप्पी हैं। मैं हूं करीना, आप सबकी फेवरेट ईवीएस एडुकेटर। आ गई हूं वापस एक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन वीडियो के साथ। सो स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देती हूं कि Magnet Brains जो है वो प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की free and high quality education with CBSE board and English medium, right. इसके साथ साथ हमारा एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां पर आपको मिल जाएंगे क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सारी की सारी वीडियोस, ठीक है, जहां पर अदर स्टेट बोर्ड की वीडियोस भी अवेलेबल हैं, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board, MP board and Rajasthan board. So students, आप ये सारी वीडियोस का लाभ ले सकते हैं, या फिर अगर आपके ब्रदर सिस्टर या फ्रेंड्स या फिर रिलेटिव्स जो कि हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, आप उनको वहाँ पर ज्वाइन करवा सकते हैं हिंदी मीडियम चैनल पर, ठीक है, ताकि उनको भी वो पूरी एजुकेशन का प्रॉफिट मिल जाए, ठीक है। आप भी खुश हैं, आपके सारे फ्रेंड्स एंड सारे रिलेटिव्स भी खुश, ठीक है ना स्टूडेंट्स। सो आपको क्या करना है, अच्छे से शेयर कर लेना है, ठीक है। एंड आपको बता देती हूँ कि जो फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज हैं वो भी अवेलेबल हैं, जैसे कि वैदिक मैथ्स, स्पोकन इंग्लिश, ठीक है, जहाँ पर आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ऑलराइट। एंड क्रैश कोर्स आपको एग्जाम टाइम में पूरा कवर करवा दिया जाता है। Also E notes and e books का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ऑलराइट। तो चलिए शुरू करते हैं आज एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जो कि Chapter 16, जहां पर आज मैं आपको बताने वाली हूँ natural and man made things, ठीक है स्टूडेंट्स। कौन सी चीज़ है? Natural and man made things. So भाई Natural क्या होता है, मैन मेड क्या होता है, ये सारा मैं आज आपको समझाने वाली हूँ, ठीक है। सो आपको क्या करना है, अच्छे से वीडियो को लाइक करना है भाई, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, जो भी आपके स्टडी बडीज़ हैं, ठीक है, उनके साथ शेयर करिए, ताकि आप सारे फ्रेंड्स एंड आपके रिलेटिव साथ में मिलकर पढ़ाई कर सकें, ठीक है। आपके ब्रदर सिस्टर जो कि आपके साथ class 2nd में, उनको शेयर कर दीजिए, ऑलराइट। चलिए शुरू करते हैं आज हम natural and man made things. सबसे पहले मैं आपको एक शॉर्ट में बता देती हूँ कि Natural क्या होता है भाई। Natural मतलब कि जो चीज़ें हमें नेचर से मिलती है, मतलब कि प्लांट से मिलती है, ठीक है, ट्रीज से मिलती है, सारी Natural है, ठीक है। इसमें कोई भी हमें ना, अ, मेहनत नहीं करनी पड़ती है, सब हमें अपने आप नेचर से आ जाती है। नेचर में क्या-क्या चीज़ें हैं भाई, आप नेचर में देखते हैं, सन है, सन से हमें सनलाइट मिलती है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। मून है, मून की लाइट हमें मिलती है रात में, डार्क में, है ना, नाइट में हमें मून देखने को मिलता है। स्टार्स हैं, माउंटेन्स हैं, रिवर्स हैं, फॉरेस्ट एरियाज हैं, जंगल है भाई, ग्रास है, फूल है, ये सारी चीज़ें हैं Natural, ठीक है। ये सब हमने नहीं बनाई है, ये सब बनाई, ये है गॉड मेड, ठीक है। भगवान ने ऑलरेडी ये सारा संसार तैयार करके, डेकोरेट करके हमें दे दिया है सब हाथ में, है ना स्टूडेंट्स। सारी चीज़ें हमारे लिए अवेलेबल है। लेकिन ये जो Man-made Things है ना, ये क्या है, जो लोगों के द्वारा बनाई गई चीज़ें हैं। जैसे कि कारपेंटर भैया जो क्या बनाते हैं, फर्नीचर का सामान बनाते हैं, जैसे कि भाई कबर्ड बनाते हैं, अलमीरा बनाते हैं लकड़ी की मदद से, वो हो गया Man made. ठीक है, जो अलमीरा है वो आपको बनी बनाई नहीं मिलती, वो बनानी पड़ती है। कौन बनाते हैं? लोग बनाते हैं, ठीक है, मैन बनाते हैं, ठीक है ना स्टूडेंट्स। कार, कार क्या बनी हुई है क्या? नहीं स्टूडेंट्स, है ना। कार कौन बनाता है? इंजीनियर्स बनाते हैं, है ना, हमारे लिए। एंड इसके साथ साथ आपके टॉयज़, टॉयज़ भी कोई बने हुए तो नहीं है, वो बनाए जाते हैं फैक्ट्रीज में, है ना। तो स्टूडेंट्स ये Man-made Things कौन बनाते हैं? लोग बनाते हैं, मैन बनाते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल चीज़ है। चलिए शुरू करते हैं आज हम Natural and Man-made के साथ। आपको क्या करना है, आपको अच्छे से फोकस कर लेना है, ठीक है ना। We see many things around us, हम अपने आसपास बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, है ना, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि ट्रीज हैं, फैन है, लाइट, ये सारी चीज़ें हमारे आसपास है, right. These things can be divided into two groups, natural and man-made. So ये चीज़ों को हम दो ग्रुप्स में बांट सकते हैं, ठीक है। कौन से ग्रुप में? सबसे पहला ग्रुप रहेगा Natural एंड दूसरा ग्रुप रहेगा Man-made, ठीक है। सो Natural चीज़ें, जो Natural चीज़ें होती है वो सारी हमें मिलती है नेचर से, ठीक है, हमें एनवायरनमेंट से मिलती है, राइट। एंड जो मैन मेड ग्रुप है भाई, वो ग्रुप में सारी चीज़ें जो आती है वो कौन बनाता है? मैन बनाते हैं, यानी कि लोग बनाते हैं, ठीक है। सो दो ग्रुप्स हैं, इन दो ग्रुप्स में हम चीज़ों को आज डिवाइड करने वाले हैं। अच्छे से डिटेल में स्टडी करेंगे Natural को एंड मैन मेड को, ठीक है ना भाई। चलिए natural things क्या होती हैं चलिए समझ लेते हैं। These are found in nature and are made by man, are not made by man, ठीक है ना स्टूडेंट्स। मतलब कि ये सारी चीज़ें, मतलब कि कौन सी चीज़ों की बात कर रही हूँ, natural things की बात कर रही हूँ, ठीक है। वो हमें कहाँ से मिलती हैं? नेचर से मिलती है, नेचर में फाउंड होती है, हमारे एनवायरनमेंट में हमें मिल जाती हैं, ठीक है। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये they are not made by man, मतलब कि लोग इन चीज़ों को नहीं बनाते हैं, ये सारी चीज़ें हैं गॉड मेड। मतलब बोला जाता है ना कि पूरी दुनिया किसने बनाई है स्टूडेंट्स? भगवान ने बनाई है, है ना। सो जो natural things है ये लोगों द्वारा नहीं बनाई गई है, नेचर से हमें मिलती है, ठीक है ना। अब जो नेचर, natural things में कौन कौन आ जाएगा? सबसे पहले हम अपने आप खुद की जो गिनती करते हैं वो कौन से ग्रुप में करते हैं? Natural में गिनती करते हैं, ठीक है। हम कोई रोबोट नहीं है, है ना स्टूडेंट्स। हमें किसने बनाया? हमें भगवान ने बनाया है। हम पहले ही लाइक ऑलरेडी ऐसे ही नेचर में आ गए, है ना, हमें किसी, अ, इंसान ने तो बनाया नहीं है, राइट। सो ये जो हम खुद की गिनती किसमें करेंगे? Natural में। Next is plants and trees. Plants and trees जो हैं ये स्टूडेंट्स Natural हैं, है ना, हमारे लिए अवेलेबल हैं, खुद ग्रो करते हैं, राइट। एंड हमें प्लांट्स एंड ट्रीज से बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं, फ्लावर्स मिलते हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, राइट। एंड जो ये एनिमल्स हैं, एनिमल्स भी सारे Natural होते हैं, क्लाउड्स, रिवर्स, सन, मून।
Stars, sand, mountains, sea are all natural things. मतलब कि सारी चीज़ें Natural हैं। हम, जानवर, प्लांट्स, पेड़ पौधे, सब चीज़ें जो है Natural हैं। इसके साथ साथ पहाड़, क्लाउड्स, आसमान, मून, सन, सारे स्टार्स, ठीक है। क्या ये स्टार्स किसी इंसान ने बनाए? पॉसिबल ही नहीं है स्टूडेंट्स। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी नेचर में गिवन हैं, ये सारी natural things हैं, ठीक है। और कौन सी कौन सी चीज़ें हैं Natural, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर आप इमेज देख रहे हैं, है ना, ये नेचर पूरा जो है हमारा कितना बेहतरीन है, कितना ब्यूटीफुल है। आसमान में, स्काई में आप क्लाउड्स देख रहे हैं, बहुत सारे green plants and trees, grass, है ना, रिवर, कितना ब्यूटीफुल है, राइट। सो ऐसे नेचर में रहना हमें बहुत ज़्यादा पसंद है, है ना स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं अब the natural things are both living and non living. अब जो natural things हैं, है ना, वो बोथ लिविंग भी है और नॉन लिविंग भी है, है ना। अब लिविंग क्या होता है स्टूडेंट्स, जैसे कि मैं लिविंग हूँ, है ना। अब मैं चल पा रही हूँ, मैं आप सबको पढ़ा पा रही हूँ, मैं मूव कर पा रही हूँ, है ना। एंड मेनली मैं सांस ले रही हूँ, है ना, मैं खाती हूँ, राइट। सो ये सारी एक्टिविटीज़ कौन करता है? वो करते हैं जो लिविंग होते हैं, जो जीते हैं, जिनके अंदर, है ना, जिनके अंदर जीवन होता है, राइट। सो स्टूडेंट्स क्या है, मैं क्या हूँ? मैं हूँ लिविंग बीइंग, राइट। अब नॉन लिविंग थिंग्स क्या होती हैं, जैसे कि पहाड़। क्या पहाड़ चल सकता है? क्या पहाड़ खा सकता है? नहीं स्टूडेंट्स, है ना, बिल्कुल भी नहीं। सो, ये जो natural things हैं ये किस में बटी हुई हैं? लिविंग में एंड नॉन लिविंग में। तो नॉन लिविंग में आ जाएगा पहाड़, है ना, मून, सन। जो मून सन है वो क्या लिविंग है? क्या वो खाते हैं? नहीं स्टूडेंट्स, है ना। सो वो है नॉन लिविंग। बट हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, ऐसे ही जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं उनसे भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, राइट। सो हमारे साथ साथ और कौन सा लिविंग बींग्स हैं? प्लांट्स एंड ट्रीज, वो ग्रो करते हैं, राइट, वो भी ब्रीथ करते हैं, है ना, वो हमारे नेचर को प्योर करते हैं, है ना। और एनिमल्स, एनिमल्स के अंदर भी जान होती है, एनिमल्स भी सांस लेते हैं, एनिमल्स खाते हैं, मूव करते हैं, राइट। सो ये लिविंग बींग्स कौन होते हैं? जो मूव करते हैं, जिनके अंदर जान होती है, जो सारी एक्टिविटीज़ में इंक्लूडेड होते हैं ना, जिन जो खाते हैं, रन करते हैं। सो ये होते हैं living beings. Non living beings मैंने आपको बता दिया है ना, जैसे कि माउंटेन्स हो गए, ऑलराइट। और, और क्या होता है आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तब तक हम आगे बढ़ते हैं। Sun, moon, stars, clouds, mountains, water, sand etcetera are natural नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है। मतलब कि ये सारी चीज़ें Natural तो होती हैं, नेचर में तो पाई जाती हैं, ठीक है, लेकिन होती हैं नॉन लिविंग। क्या होती हैं? नॉन लिविंग। ये सारी चीज़ें हमारी हमारी तरह खा नहीं सकती, हमारी तरह सांस नहीं ले सकती, है ना, एंड मूव नहीं कर सकती, इसलिए इन्हें कहा जाता है नॉन लिविंग, ठीक है। जैसे कि स्टार्स, स्टार्स बिल्कुल भी मूव नहीं कर सकते, खा नहीं सकते, है ना, सो इसलिए होते हैं नॉन लिविंग, लेकिन natural. Alright, so plants, animals and man are the natural living things, ठीक है। मतलब कि प्लांट्स, पेड़ पौधे, एनिमल्स जो जानवर हैं हमारे आसपास, एंड हम लोग, हम पीपल, मैन, वुमेन, ठीक है, सब क्या है, लिविंग बीइंग्स हैं, है ना। मतलब कि हमारे ब्रदर, सिस्टर, मदर, फादर, सब लोग हम क्या हैं, लिविंग हैं भाई, हम सांस लेते हैं, हमारे अंदर जान है, ठीक है। चलिए, बहुत ही सिंपल था ये, नॉन लिविंग एंड लिविंग, ठीक है, समझ आ गया। Natural क्या होता है, मैन मेड क्या होता है। अब डिटेल में समझते हैं कि Man-made Things क्या है, ठीक है। The things made by man are called man made things. जो सारी चीज़ें मैन द्वारा बनाई गई है, लोगों द्वारा बनाई गई है, ठीक है, मैन पावर का यूज़ करके बनाई गई है, उसे हम कहते हैं Man-made Things, ठीक है। जैसे कि घर, स्टूडेंट्स जिन घरों में हम रहते हैं वो वो किसने तैयार किया है? वो तैयार किया है आर्किटेक्ट ने, मैसन ने, इलेक्ट्रिशियन, कारपेंटर, पेंटर, ये सारे लोग मिलकर हमारे घर को तैयार करते हैं, राइट स्टूडेंट्स। सो ये हाउसेस जो बनते हैं ये कौन तैयार करते हैं? लोग, है ना, जो बहुत ज़्यादा स्किल्ड होते हैं, है ना। सो ये क्या हमें हाउस पहले से ही मिला है? नहीं, ये है मैन मेड, ठीक है। So students, man has made these things for his use and comfort. So ये चारी, ये सारी जो चीज़ें हैं, जैसे कि हमारा घर हमने बना, हमने बनवाया है, सो, क्यों बनवाया? ताकि हम उसमें अच्छे से रह पाएँ, हम प्रोटेक्टेड रह पाएँ, हम कंफर्ट, अच्छे से कंफर्टेबल हो पाएँ, राइट। ताकि हमारे यूज़ की जो भी चीज़ें हैं वो कौन बनाते हैं? मैन, ठीक है। Man has made these things for his use. तो लोगों ने ऐसी बहुत सारी चीज़ें बनाई है अपने यूज़ के लिए एंड अपने कंफर्ट के लिए, ठीक है, ताकि वो कंफर्टेबल रह सके। जैसे कि aeroplane, television, radio, car, house, road, table, chair etcetera are all man made things. ये सारी चीज़ें हैं मैन मेड, ठीक है। Aeroplane, television, radio, car, house, road, table, chair, सारी चीज़ें क्या है स्टूडेंट्स? मैन मेड, मतलब कि लोगों ने इसे बनाया है, मैन ने बनाया है, ठीक है, मैन पावर का यूज़ करके, ठीक है। या तो हम मशीन्स का यूज़ करके बनाते हैं, या तो फिर हम अपनी मेहनत से अपनी एनर्जी लगाकर चीज़ों को तैयार करते हैं, ठीक है। जैसे आपने टेलर को देखा होगा स्टूडेंट्स, जो टेलर है वो कपड़ों को स्टिच करते हैं, है ना। वो कपड़े कौन से होते हैं? वो कपड़े होते हैं मैन मेड, यानी कि टेलर उसे बनाता है, मशीन की मदद से स्टिच करते हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं मैन मेड, ठीक है स्टूडेंट्स। बहुत इजी टॉपिक है। Man made things are non living things. अब जितनी भी नॉन लिविंग थिंग्स का मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया, Man-made Things का एग्जाम्पल दिया, राइट। जैसे कि मैन द्वारा बनाया गया है एरोप्लेन। क्या एरोप्लेन खाता है? क्या एरोप्लेन सांस ले सकता है? बिल्कुल भी नहीं, है ना। जो हमारे घर में चेयर है, चेयर अपने आप मूव कर सकती है या खा सकती है क्या स्टूडेंट्स? नहीं, ठीक है। क्या टेबल में जान होती है? टेबल अपने आप मूव कर सकता है क्या? बिल्कुल भी नहीं, है ना स्टूडेंट्स। तो ये सारी चीज़ें होती है नॉन लिविंग, मतलब कि ये सारी चीज़ों में जान नहीं होती, बिल्कुल भी ये जी नहीं सकती, इनके अंदर लाइफ नहीं होती, है ना। सो ये होती हैं Man-made Things, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले बिल्डिंग, बिल्डिंग अपने आप मूव नहीं करती, बिल्डिंग खाना नहीं खाती, बिल्डिंग सांस नहीं लेती, इसलिए नॉन लिविंग। क्लोथ्स भी सेम, क्लोथ्स चलते ही नहीं हैं, क्लोथ्स खाते ही नहीं हैं, है ना। सो ये नॉन लिविंग है, है ना। बुक्स भी, क्या बुक्स खुद पढ़ती हैं, है ना। बुक्स तो हम, बुक्स में से तो हम पढ़ते हैं, तो बुक्स भी नॉन लिविंग है। बाइसिकल भी हमारे यूज़ के लिए। तो सारी चीज़ें स्टूडेंट्स आप समझ गए जिनमें कोई लाइफ नहीं होती, ये सारी चीज़ें ग्रो नहीं करती, उतनी की उतनी ही रहती हैं, है ना। जैसे कि स्टूडेंट्स आप सबने ऑब्जर्व किया होगा कि जब आप बचपन में छोटे थे, है ना, वो कपड़े अब आपको फिट नहीं आते, है ना। आप ग्रो कर गए हैं लेकिन वो कपड़े उतने के उतने ही रह गए। सो ये जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं ये बिल्कुल भी ग्रो नहीं करती, ठीक है। नेक्स्ट, कार भी मैन मेड थिंग है, बस, कंप्यूटर, ये सब हमें फैसिलिटीज़ इन सारी चीज़ों से मिलती है, हमें कंफर्ट मिलता है, है ना। जैसे कि बस में बैठकर हम स्कूल जाते हैं, ये हमारे कंफर्ट की चीज़ है, ठीक है। कंप्यूटर पे हम सारा अपना काम कंप्लीट कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। सो ये लोगों ने अपने कंफर्ट के लिए, अपनी नीड्स के लिए, अपने यूज़ के लिए ये सारी चीज़ों को बनाया है, ठीक है। लेकिन ये सारी चीज़ें होती है नॉन लिविंग, ठीक है ना स्टूडेंट्स। बहुत ही ज़्यादा इजी था, आज हम सब ने समझ लिया है कि भाई मैन मेड क्या होता है और क्या होते हैं natural things. इसके साथ साथ हमने क्या समझे हैं, natural एंड मैन मेड, ठीक है, ये तो समझ आ गया। लेकिन लिविंग क्या है, नॉन लिविंग क्या है, ठीक है। एंड uh, जो natural things हैं, natural things भी दो कैटेगरीज में है, living, non living, right. So आप सबको मुझे कुछ एग्जाम्पल्स देने हैं कमेंट सेक्शन में कुछ natural चीज़ों की, ठीक है, जो आपके आसपास हैं।
एंड कुछ मैनमेड चीज़ों के जो आप डेली देखते हैं अपने आसपास, ठीक है। एंड आपको बताना है कि कौन से नॉन लिविंग है एंड कौन से लिविंग है, राइट। आई होप आप सबको समझ आ गया अच्छे से एंड करीना मैम ने आपको अच्छे से समझा दिया इस टॉपिक को, ठीक है। सो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। बहुत ही सिंपल टास्क है। एंड Magnet Brains को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि Magnet Brains पर आपको मिल जाएंगे English and Hindi medium courses, जहां पर आपको cbse बोर्ड के साथ other state boards video, जो अदर स्टेट बोर्ड्स हैं वो अवेलेबल हैं, ठीक है। हिंदी मीडियम चैनल पर आप इनके वीडियोस देख सकते हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. Alright, so Hindi medium students जो, अ, आपके ब्रदर्स हैं या सिस्टर्स हैं या फ्रेंड्स, आप उनको वहाँ पर ज्वाइन करवा सकते हैं, ठीक है। साथ में आपको Vedic maths and spoken English fully organise courses भी अवेलेबल हैं, जहाँ पर डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए जाते हैं। एग्जाम टाइम में क्रैश कोर्स भी प्रोवाइड करवाया जाता है स्टूडेंट्स, ठीक है। एंड साथ में आप अदर प्लेटफॉर्म्स पर भी फॉलो कर लीजिए, जैसे Facebook, Insta, Twitter, Telegram and WhatsApp, ताकि आप हमेशा Magnet Brains के साथ अपडेटेड रहें, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। एंड ये रही वेबसाइट एंड एप्लीकेशन, ये है वेबसाइट, ये है एप्लीकेशन, ठीक है। इसे भी अच्छे से चेक कर लीजिएगा, मत भूलिएगा कुछ भी, ठीक है। एंड E-Notes एंड जो ई बुक्स का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलना, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep learning.